ओम श्यंति इस जीवन में सदा खुष रहना ये बहुत पड़े भाग्य की निशानी है संसार में यदि हम चारो नजर दोडा कर देखें तो बहुत कम लोग हमें खुष दिखाई देंगे अधिकतर लोग अपने जीवन की किसी न किसी गाथा को लेकर परेशानियों से घिरे हुए नजर आते हैं जिससे भी बात करो वो अनेक समस्याओं को लिए बैठा है कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी अपनी तो कोई समस्या नहीं है लेकिन जो दूसरों की समस्याओं की चिन्ताओं को लेकर खुस नहीं रहते हैं मेरे बाप ने ऐसा किया था मेरी माँ के साथ ऐसा किया था मुझे फलाने ने कभी ऐसे सताया था मेरे बच्चे ऐसे हैं वो मेरी सुनते नहीं हैं वो सारी रात वीडियो गेम देखते हैं, इनका भविश क्या होगा, माताओं के लिए चिंता का भविश्य तो होता है, जब उनके जवान बच्चे कुछ काम नहीं करते और बुरी आदतों में फंसे रहते हैं, एडिक्टिड हो जाते हैं किसी भी चीज के, पन्तु हमें भगवान कहता है, कि तुम्हें सदा खुस रहना है, खुसी तुमारे लिए बहुत बड़ा खजाना है, अगर तुम भगवान के बच्चे ही खुस नहीं रहेंगे, तो संसार में भला और कौन खुस रहेगा, सोचने की बात है, जिने स्वयम भगवान मिल गया हो जिन की पालना स्वयम पालन करता कर रहा हो, जिन पर रोज भगवान की नजर पढ़ती हो, जिनके घर में भगवान मेहमान बन कर आ गया हो, जिने उसने स्वयम परम्शिक्षक बन कर सत्ग्यान दे दिया हो वे ही यदि खुस नहीं होंगे तो संचार में कौन खुस रहेगा तो हम सभी सवेरे उठकर अपने को खुसी में रखने के कुछ पॉइंट्स याद करे ताकि सवेरे सवेरे ही हमारा मन खुसियों से भरपूर हो जाए इस जीवन में मुझे क्या मिला इस जीवन में इन आखों के द्वारा मैंने क्या क्या देखा हजारों बार भगवान को इस धरा पर अवतरित होते देखा उसे भाग्य बाटते हुए देखा उसने अपने बच्चों की प्यार से कैसे पालना की उसको प्यार बाटते हुए देखा भगवान ने कैसे सत्य गीता ग्यान दिया डैरक्ट उसको गीता ग्यान देते हुए देखा हमने अपने कानों से उसके द्वारा गीता ग्यान का स्रवन किया कितने भाग्यवान हैं हम, यदि संसार में हाथ उठवाया जाए, कि कौन सबसे अधीक भाग्यवान हैं, तो वो हम ही होंगे, तो अपने भाग्य की इस्मर्ती का टी का, रोज सवेरे सवेरे, अपने मस्तक पर अवस्य लगा लिया करें, और ध्यान रखें, कि छच्चोटी बातों की कारण हमें अपनी खुसी को खोना नहीं है, तो आज सवेरे से ही हम, खुस रहने को अपना वर्दान बनाने, मुझे बहुत खुस रहना है, कुछ भी हो जाए, कोई मरे या जीए, मैं तो बहुत खुस रहूंगा, बहुत खुस रहूंगी, मेरे जैसा खुस नसीब इस अंसार में कोई भी नहीं है, मैं किसी दूसरे को नहीं देखूंगी, क्योंकि दूसरों को देखते ही, अब उन देखते ही, खुसी नस्ट हो जाती है, तो आज सारा दिन, अभ्यास करेंगे, मैं लाइट हाउस, माइट हाउस फरिष्टा हूं, मेरे अंग-अंग से रंग विरंगी किर्ने फैल रही हैं, बहुत अच्छी फिलिंग, अपने स्वरूप को देखेंगे, मैं डबल लाइट हूं, मैं बंधन मुक्त फरिष्टा हूं, मैं संपूर्ण पवित्र फरिष्टा हूं, मेरा केवल एक परंपिता से ही संपूर्ण वही मेरे आकर्षन का केंद्र है, वही मेरा सबसे ज़्याद़ प्यारा है, और मेरे उपर निरंतर पवित्रता के सागर की किर्ने पड़ती हैं, मैं फरिष्टा कमल आसन पर हूं, मैं उड़कर कहीं भी आजा सकता हूं, विन विन इस्थानों पर जाकर, तुखी आत्माओं को सकास देने का अनुभव करेंगे, यह वासुंदर अनुभव होगा, और इसे सारा दिन आनंद में बीतेगा, ओम स्यंति